बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस कर रहे हैं Differential Equation 1, उसका Lecture 3 है। मेरे चैनल का नाम Asif Mahmood AP Mathematics है। यहाँ पर FSc, BS, BSc, MSc Mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। आज हम चंद Important Question डिस्कस करेंगे सेपरेबल वेरिएबल के। तो आप प्रीवियस लेक्चर में भी आपने डिस्कस किया है सेपरेबल ऑफ वेरिएबल को। आज हम उसके साथ डिस्कस करेंगे Initial Value Problem. मैंने बताया था कि आपके पास y of zero is equal to minus one जैसे है, ये x को शो करती वैल्यू और ये वैल्यू हमारे पास क्या है माइनस वाई की। इसको हम बोलते हैं इनिशियल कंडीशंस। ये जो इनिशियल कंडीशंस होती है, जो आप सोल्यूशन फाइंड करते हैं, ये वाला सोल्यूशन है, इस जो कांस्टेंट वैल्यू c है इसको फाइंड करने के लिए ये कंडीशन दी जाती हैं। इन कंडीशन को हम कहते हैं इनिशियल कंडीशन। इस c को डिटरमाइन करने के लिए जो हमें कंडीशन दी जाती हैं उसको हम बोलते हैं इनिशियल कंडीशंस। तो देखें हम इसको डिस्कस करते हैं इनिशियल वैल्यू कंडीशंस को। हमारे पास पहला क्वेश्चन है two into y minus one into d y three x square plus four x plus two d x. तो देखें ये हमारे पास पहले ही सेपरेबल इक्वेशंस है। हमारे पास डी एक्स के साथ देखें एक्स टर्म में है और डी वाई के साथ क्या है वाई वाले टर्म। तो आप इसको क्या करें इंटीग्रेट, इंटीग्रेट करेंगे तो टू इंटू बाहर y minus one into d y three x square plus four x plus two into d x. तो सेपरेबल करें, इसको इंटीग्रेट करें, क्या आ जाएगा y square over two minus y. इधर इंटीग्रेट करें three x cube over three plus four x square over two plus two x plus c constant of integration. तो इसको मल्टीप्लाई आप कर सकते हो, y square minus two y ये कैंसल, एक्स क्यूब इससे cancel two plus two x square plus two x plus c. हमारे पास जो इनिशियल कंडीशन दी हुई है वो है y of zero is equal to minus one. इसको हम बोलते हैं इनिशियल कंडीशंस। ये x को वैल्यू शो करती है, x की वैल्यू क्या है ज़ीरो और ये y की वैल्यू है, y की वैल्यू क्या है माइनस वन। तो पुट करें इसे इक्वेशन 1 में, तो यहाँ पे माइनस वन का square minus two into minus one is equal to x की वैल्यू ज़ीरो, यहाँ पुट करें ज़ीरो, यहाँ पुट करें ज़ीरो प्लस सी, तो ये आ गया one plus two is equal to c. तो सी की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई थ्री। तो ये सी की वैल्यू यहाँ पुट करें, आगे पास आंसर आ जाएगा y square minus two y x square plus two x square plus two x plus three. Note करें जिस इक्वेशन में आपने सी ऐड किया है इसको कहते हैं जनरल सॉल्यूशन।
जनरल सॉल्यूशन। ये किसका सोल्यूशन है? इस Differential Equation का ये सोल्यूशन है। और जहाँ जब आप सी की वैल्यू निकाल के यहाँ पुट कर देते हैं, इस सोल्यूशन को हम बोलते हैं पार्टिकुलर सोल्यूशन। पार्टिकुलर सोल्यूशन इसको जनरल इसलिए कहते हैं कि आप सी की डिफरेंट वैल्यू दें, डिफरेंट आंसर आते जाएंगे, इसलिए इसको जनरल सोल्यूशन कहते हैं। और इसको हम क्या बोलते हैं? Particular solution. तो नेक्स्ट देखें हमारे पास ये कंप्लीट हो गया। देखें सी की वैल्यू हमारे पास थ्री है जो हमने रिप्लेस कर दी। ये जो आगे आप सॉल्व करते हैं इसको आप ना सॉल्व किया करें, यहाँ तक ही आपका आंसर कंप्लीट है। तो नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन है one plus two y square d y, y is equal to cos x. देखें इसको भी हम सेपरेबल से करेंगे, ये भी इनिशियल कंडीशंस हैं। One plus two y square d y is equal to y cos of x d x y of zero is equal to one. तो इसको हम सॉल्व करते हैं सेपरेबल को। देखिए हमारे पास यहाँ one plus two y square है डी वाई, देखें वाई के साथ डी वाई के साथ वाई वेक्टर में आए और डी एक्स के साथ कॉज वेक्टर में आए, ये सही है। इस वाई को आप इधर डिवाइड कर दें वाई, तो one plus two y square over y d y is equal to cos x d x. इसका बड़ा इसका बड़ा करते हैं, one over y plus two y square over y into d y is equal to cos x. ये आ जाएगा one over y plus two y d y is equal to cos x d x. Separable होने के बाद फ़ौरन मैंने कहा था कि आप इसको क्या किया करें, इंटीग्रेट। तो one over y plus two y d y, तो ये आ जाएगा हमारे पास कॉज एक्स डी एक्स। इसको ऐसे लिखें one over y d y plus two y d y is equal to cos x d x. तो देखें वाई का डेरिवेटिव वन, नीचे फंक्शन ऊपर उसका डेरिवेटिव, तो फंक्शन का log, log of y plus two y की पावर में इजाफा y two over two, cos की integration sine x plus c constant of integration. देखें ये जो सी आप लिखते हैं इसको लेफ्ट साइड पे ऐड कर लें या राइट साइड पे ऐड कर लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Log of y plus y square is equal to sine x plus c, ये हमारे पास आ गया सोल्यूशन, जिसको मैंने बोला था कि हम बोलते हैं general solution of equation one. ये इस इक्वेशन का सोल्यूशन है, इस इक्वेशन को बोले हैं टू। अब इस सी को निकालने के लिए हमारे पास कंडीशन है, तो मैंने कहा ये किसकी वैल्यू शो करती है, एक्स को, और ये वैल्यू शो करती है वाई को। तो वाई की वैल्यू पुट करें, log of one plus plus one का square sine of एक्स की वैल्यू क्या है ज़ीरो प्लस सी। लॉग आपने पढ़ा हुआ है कि लॉग ऑफ वन क्या होता है ज़ीरो, और साइन ऑफ ज़ीरो भी क्या होता है zero. Log of one zero plus one sine zero zero plus c, c की वैल्यू क्या आ गई वन। ये सी की वैल्यू यहाँ पुट करें तो log of y plus y square sine x plus c की वैल्यू क्या आ गई वन। तो इस सोल्यूशन को हम क्या बोलते हैं, पार्टिकुलर सोल्यूशन। यहाँ पे आप सी की वैल्यू निकाल के पुट करते हैं। तो देखें इसको हमने सेपरेबल किया, इंटीग्रेट किया, यही आंसर आया। उसके बाद हमने इनिशियल कंडीशन यूज़ की तो सी की वैल्यू क्या आ गई वन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है y eight eight cos square y d x plus secant square into d y. आगे हमारे पास इनिशियल कंडीशन है y pi over twelve is equal to pi by four. देखिए हमारे पास eight cos square y d x plus cosecant square x d y is equal to zero. हमारे पास कंडीशन है pi of twelve is equal to pi over four. तो देखें इसको आप सेपरेबल करें पहले इसको eight cos square y d x, इसको दूसरा लीजिए minus cosecant square x d y. अब क्या करें कि डी एक्स के साथ एक्स लेटर में आएँ, क्योंकि मैंने बताया था कि डी एक्स और डी वाई कभी डिनोमिनेटर में नहीं आएंगे। क्या करें, इसको तो डिवाइड कर दें कोसिकेंट स्क्वायर एक्स, तो ये डी वाई है माइनस आता है, इसको इधर डिवाइड कर दें कॉस स्क्वायर वाई। देखें मैंने इसको इधर इधर डिवाइड कर दिया और इसको हमने इधर डिवाइड कर दिया, तो ये आ गया एट डी एक्स और कोसिकेंट स्क्वायर वाई, और देखें कॉस का reciprocal secant square y d y और कोसिकेंट का sine eight sine square sine square x sorry sine x भी sine square x d x minus secant square y d y. तो मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे इंटीग्रेशन में साइन स्क्वायर आए तो फ़ौरन पुट किया करें one minus cos two x over two, ये किसकी वैल्यू थी साइन स्क्वायर एक्स की। तो लिखें आप इसको साथ इंटीग्रेट कर दें एट, इसकी value one minus cos two x over two d x और माइनस, चलिए पॉजिटिव पीछे लगा पॉजिटिव कर लें, क्या आ जाएगा cosecant sorry secant secant square y d y is equal to zero. तो आप इसको कैंसिल कर दें, क्या आ गया फोर, वन की इंटीग्रेशन एक्स, कॉस की integration sine two x over two plus और secant square integration tangent y is equal to constant of integration, क्योंकि ज़ीरो की जो इंटीग्रेशन होती है वो क्या होती है, कांस्टेंट। हमारे पास कंडीशन क्या है, y of pi over twelve is equal to pi over four. तो मैंने बताया किसकी वैल्यू होती है, एक्स की। एक्स की वैल्यू पाई ओवर ट्वेल्व, ये किसकी वैल्यू होती है, वाई की। तो वाई की वैल्यू पाई बाई फोर, तो पुट करें four into sine pi over twelve minus sine, यहाँ पुट करें ट्वेल्व, टू से two cancel, pi over six over two plus tangent pi by four is equal to c. तो हमारे पास ये आ जाएगा, इसको जब हम सॉल्व करेंगे, <clears throat> देखें हमने इसको इंटीग्रेट किया, उसके बाद हमने इनिशियल कंडीशन का यूज़ किया, तो हमारे पास जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो पाई इसको कैंसिल कर दें, pi by three minus two sine हमारे पास जो सी थर्टी की वैल्यू है वन बाई टू और टेंजेंट फोर्टी फाइव की वैल्यू वन सी, तो ये कैंसिल, हमारे पास pi by three minus one plus one is equal c cancel, c की वैल्यू क्या आ गई पाई बाई फोर। तो ये उठा के इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दें। इक्वेशन हमारे पास वन क्या थी कि four x minus two sine two x plus tangent y c is equal to c, c की वैल्यू क्या निकाल दी पाई बाई फोर। तो नेक्स्ट हमारे पास एग्जांपल है, इसको देखें, ये भी इनिशियल कंडीशंस हैं। डी वाई सॉरी क्वेश्चन हमारे पास d y over d x, x into x square plus one over four y cube, y of zero is equal to minus one over square root two. तो पहले हम इसको करेंगे सेपरेबल वेरिएबल्स, सेपरेबल वेरिएबल्स, क्योंकि हर एक्सरसाइज पे दो लेक्चर होंगे। तो मैंने बोला था ये वैल्यू हमारे पास x की वैल्यू क्या है ज़ीरो, y की वैल्यू क्या है minus one over square root two. तो हमारे पास d y over d x, x into x square plus one over four y cube, तो क्रॉस मल्टीप्लाइंग। तो मैंने बोला था कि सेपरेबल ऑफ वेरिएबल का क्या मतलब है कि डी वाई के साथ वाई वाली टर्म में आए और डी एक्स के साथ एक्स वाली टर्म में आए। Four y cube d y x cube plus x d x, तो करें इसको इंटीग्रेटिंग, तो आ जाएगा फोर को बाहर निकालें y cube d y x cube plus x d x, तो four y four over four x four over four plus x square over two plus c, ये कैंसल, तो हमारे पास वाई फोर आ गया x four over four plus x square over two plus c, इस, इस सोल्यूशन को वैसे तो ये सोल्यूशन है, इसको हम नाम इसका है जनरल सोल्यूशन, जिसमें वैल्यू सी है उसको जनरल सोल्यूशन बोलते हैं। अब इसको निकालने के लिए हमारे पास कंडीशन गिवन है, तो वाई की वैल्यू पुट करें यहाँ पे minus one over square root four, तो ये आ जाएगा एक्स की value zero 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 plus c, क्योंकि एक्स की वैल्यू क्या है ज़ीरो। तो इसको आप सॉल्व करें, देखें जब एक दफ़ा स्केयर लेंगे, एक दफ़ा इसका स्केयर लेंगे यानी minus one over square root two का स्केयर लेंगे तो आ जाएगी वैल्यू वन बाई टू, फिर स्केयर लेंगे तो क्या आ जाएगा वन बाई फोर। तो सी ये सी की उठा के यहाँ पुट कर दें, y four is equal to x four over four plus x square over two plus c की वैल्यू क्या है वन बाई फोर। तो इसको हम सोल्यूशन को क्या बोलते हैं, पार्टिकुलर सोल्यूशन। जो सी की वैल्यू निकाल के अब यहाँ पुट करते हैं, जो वो सोल्यूशन होता है उसको हम वो कहते हैं पार्टिकुलर सोल्यूशन। तो देखें ये हमने इसको इंटीग्रेट किया, उसके बाद हमने इसका सोल्यूशन सी की वैल्यू फाइंड की, देखें वन बाई फोर आई, तो वो जो सी की वैल्यू आई वो हमने यहाँ पुट कर दी, यानी y four x four over four plus x square over two plus one by four. तो ये हमारे पास क्या है इसका सोल्यूशन। ये वेरी वेरी Important Lecture है, इसमें अगर कोई इशू हो तो आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं।